Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी के सेकंड राउंड के registration शुरू हो चुके हैं। जिन कैंडिडेट ने फर्स्ट राउंड में registration नहीं किया था वो सेकंड राउंड में registration कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने फर्स्ट राउंड में registration कर रखा है उनको registration करने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मैंने पहले बताया था कि सेकंड राउंड में कम से कम 60 से 70 परसेंट सीटें वैकेंट रहेंगी, उसी तरह अभी इस राउंड में 70 परसेंट सीटें वैकेंट रही हैं। इसका एक बार हम जब Seat matrix देखते हैं तो इसमें अलग-अलग Seat matrix दिखाया गया है। Total MBBS and BDS seats for round two UG 2020 लिखा है। इसके बाद virtual vacancy for round two UG 2020 लिखा है। तो ये Virtual vacancy का क्या मतलब है, काफ़ी स्टूडेंट को इसके बारे में कन्फ्यूज़न है, तो इसका मैं बाद में बताता हूँ आपको। पहले हम देख लेते हैं इसमें टोटल MBBS BDS के लिए कितनी सीटें बची हैं राउंड टू के लिए। तो इसमें जो टोटल सीटें बची हैं वो ten thousand five hundred thirty seven seats अभी बची हुई हैं सेकेंड राउंड के लिए। इसमें ये मिला के हैं, जो डिम्ड है वो भी मिला करके हैं, और इसमें जो अलग-अलग दे रखा है वैकेंसी है नॉन ज्वाइनिंग की है वो seven thousand one hundred seventy two है, क्योंकि first round free exit round था इसलिए स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया इसमें। इसके बाद में आगे जो वैकेंसीज हैं इसमें कैंसिल किए हुए एडमिशन 16 से इसमें, और इसमें जो न्यूली ऐड हुई है 682 सीट्स हुई हैं। इसमें कुछ आईपी कोटा की सीटें ऐड हुई हैं, इसलिए ये मिला के 682 सीट्स न्यू ऐड हुई हैं इसमें। इसके बाद में जो सीट अलॉटेड नहीं हुई थी फर्स्ट राउंड में वो 2490 सीट है। तो इस प्रकार से टोटल जो सीटें हैं वो 10,537 सीट्स बची हैं सेकंड राउंड के लिए। तो आप सेकंड राउंड के लिए registration कर सकते हैं इसमें। इसके बाद में हम बात करें Virtual vacancy की, तो मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि Virtual vacancy क्या होती है। तो दोस्तों, जिन कैंडिडेट्स को राउंड वन में सीट मिल गई है और उन्होंने अपग्रेडेशन का ऑप्शन दिया है, यानी वो सीट को अपग्रेड करवाना चाहते हैं, तो उन्हें Virtual vacancy कहा जाता है। अगर उनकी सीट अपग्रेड हो जाती है तो जो उनकी सीट वैकेंट रहेगी उसको Virtual vacancy कहा जाता है। अब रूल ये है कि अगर उनको सीट अपग्रेड होके मिल गई है तो पहले वाली सीट कैंसिल होके किसी दूसरे स्टूडेंट को मिल जाएगी, और अगर उनको अपग्रेड नहीं हुई है वो सीट तो उनको एज it is ही वो सीट उनके लिए रिजर्व रहेगी। तो ये मतलब होता है Virtual vacancy का। तो इसमें Virtual vacancy में भी काफ़ी सीटें बची हुई हैं और इसमें 4856 इस प्रकार की सीटें हैं जो जिन बच्चों ने अपग्रेडेशन के लिए अप्लाई किया है, तकरीबन सभी ने किया है। इतने सारे ही कैंडिडेट ज्वाइनिंग के लिए हैं, मतलब तकरीबन तकरीबन सभी ने अप्लाई किया है अपग्रेड के लिए। इसमें एम्स दिल्ली और मौलाना आज़ाद वीएमएमसी जैसी कॉलेजों के स्टूडेंट काफ़ी कम अपग्रेडेशन के लिए करते हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ इसमें आठ स्टूडेंट ऐसे हैं एम्स दिल्ली के जिन्होंने अपग्रेड का ऑप्शन दिया है। इसमें Virtual vacancy होगी, इनमें मौलाना आज़ाद के भी हैं कुछ इसमें। तो इस प्रकार से आप इसमें Virtual vacancy देख सकते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट ने अपग्रेड का ऑप्शन दिया है, कितने कैंडिडेट ने अपग्रेड का ऑप्शन दिया है। तो इस प्रकार से आप registration कर सकते हैं। बाकी जैसे ही इसके बारे में और कोई जानकारी मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।